नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए हमेशा ही ज्योतिष शास्त्र की महत्वपूर्ण जानकारी समय समय पर हम प्रसारित करते रहते हैं। जन्म कुंडली में बनने वाले योगों से संबंधित भी अत्यंत महत्वपूर्ण जानकारी हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। आज हम आप लोगों के लिए जन्म कुंडली में बनने वाले एक ऐसे अशुभ योग जिसे महाकष्टकारी माना गया है और विशेष तौर पर हमारे ज्योतिष शास्त्र के सर्वश्रेष्ठ ऋषि माने जाने वाले पाराशर मुनि ने तो सर्वश्रेष्ठ अशुभ योगों में इसे सर्वश्रेष्ठ माना है कि यह योग यदि किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली में बन जाए तो यह अवश्य ही पीड़ादायक रहता है और व्यक्ति को समय-समय पर पीड़ा प्रदान करता है। इस योग को अमावस योग कहा गया है। अमावस योग जब सूर्य और चंद्रमा एक साथ बैठ जाते हैं किसी एक घर में तो उस परिस्थिति में यह अमावस योग बनता है। विशेष तौर पर जब अमावस तिथि लगने वाली होती है, चतुर्थी का अंतिम चरण चल रहा होता है, उस परिस्थिति में भी बनता है यह। और दूसरा, जब अमावस समाप्त होकर प्रतिपदा तिथि लग जाती है तो वहां पर को भी यह अमावस योग बनता है। तो उस परिस्थिति में जब यह अमावस योग बनता है तो व्यक्ति को यह बहुत बुरी तरीके से प्रभावित करता है। उसके पीछे बताया गया है कि सूर्य और चंद्रमा भिन्न-भिन्न तत्व वाले ग्रह हैं, दोनों की प्रवृत्ति और प्रकृति अलग है। सूर्य जहां अग्नि तत्व है तो चंद्रमा जल तत्व है। जब जल और अग्नि दोनों मिलते हैं तो वाष्प बन जाता है, कुछ भी नहीं रहता है। तो दोनों की स्थिति यहाँ पर को खराब मानी गई है। दोनों व्यक्ति को पीड़ादायक, पीड़ा देते हैं, पीड़ादायक व्यक्ति के लिए माने गए हैं। चंद्रमा विशेष तौर पर मन, मस्तिष्क, दिमाग का, का को प्रभावित करता है, जहां व्यक्ति को मानसिक तनाव और हमेशा ही अ, किसी न किसी तरीके की परेशानियों का बने रहना, मन का विचलित रहना, वही दिमागी असंतुलन व्यक्ति को अवश्य ही प्रदान करता है। यहाँ तक कि पागलपन या एक प्रकार से जिसे हम सनकी कहते हैं, मेंटली डिस्टर्ब कहते हैं, साइको कहते हैं, इस तरीके की प्रवृत्ति चंद्रमा दे देता है। व्यक्ति कभी एक जगह पे स्थिर नहीं रह सकता है। दूसरा, सूर्य, सुरा, सूर्य अपने निकटतम जो लोग होते हैं उनके साथ संबंधों को विच्छेद करना, उनसे संबंधों से दूरी बना लेना, कहीं ना कहीं कटुता संबंधों में पैदा करना, स्वास्थ्य को कष्ट देना, वह समाज में मान सम्मान में गिरावट, यहाँ पर को सूर्य ग्रह माने गए हैं। सूर्य और चंद्रमा की युति जब बनती है एक ही स्थान पर तो अमावस योग में वह मानी जाती है, अमावस योग उसे कहा गया है। तो हमारे पाराशर ऋषि नहीं और भी कई ऋषियों ने इस योग को अत्यंत ही कष्टकारी माना गया है, माना है और अवश्य ही यह प्रभावशाली रहता है। विशेष तौर पर जन्म कुंडली के जो बार भाव होते हैं वहां पर को भी इसकी स्थिति को प्राथमिकता दी गई है।
वहाँ पर को देखा जाता है कि सूर्य और चंद्रमा किन भावों के स्वामी है, कहीं अशुभ भावों के स्वामी तो नहीं है। और जिस भाव में यह बैठे हैं, जहाँ पर कोई अमावस योग बना हुआ है, उस भाव का स्वामी किन परिस्थितियों में है, कहाँ पर को बैठा है, किन भाव में बैठा है, इनका मित्र है या शत्रु है, उस परिस्थिति को भी देखा जाता है। विशेष तौर पर छठे स्थान, आठवें स्थान और द्वादश स्थान पर यह अत्यंत ही कष्टदायकारी व खराब फलदायी माने गए हैं। यदि छठे स्थान पर यह बन जाते हैं तो ऐसा माना गया है कि यहाँ पर कोई व्यक्ति को जीवन पर शत्रु बाधा का सामना करना पड़ता है या किसी न किसी प्रकार की रोग बाधा, शारीरिक तौर पर अपंगता का भी शिकार व्यक्ति को यहाँ पर को होना पड़ता है। साथ ही साथ अष्टम भाव में यह बन जाए तो अकाल मृत्यु का भय बना रहता है, बार बार दुर्घटनाओं का भय बना रहता है। यदि द्वादश भाव में बन जाए तो अपना देश गमन, यानी कि अपने देश को छोड़ना पड़ता है, अपने मूल स्थान को छोड़ना पड़ता है, यहाँ तक कि कारागार जाने की स्थिति, जीवन में कोर्ट कचहरी जेल आदि से में जाने की स्थिति भी व्यक्ति की यहाँ पर को उत्पन्न हो जाती है। और स्थानों पर भी यह खराब फल माना, माना जाता है। इसका चतुर्थ भाव में जहाँ माता के स्वास्थ्य में गिरावटकारी माना गया है, वहाँ बचपन में ही घर को छोड़ने वाला भी माना जाता है। जैसे बहुत से लोग कहते हैं कि घर से बच्चे भाग गए, आज तक पता नहीं है, तो वो स्थिति भी यहाँ पर को ऐसे में देखने में आती है। दसम भाव में पिता के स्वास्थ्य के के लिए तो कष्टकारी माना ही जाता है, साथ ही साथ स्वयं में के मान सम्मान में गिरावटकारी व पिता से संबंधों में विच्छेदकारी व पिता की उम्र के लिए भी कष्टकारी यह योग माना जाता है। इसी तरीके से हर जगह पे इसका अपना अपना प्रभाव है, अपना फल है, तो कहीं पर भी इसका ऐसा शुभ फल देखने में कम ही आता है। तो यहाँ पर के लिए किसी अच्छे ज्योतिषी से जिनकी जन्म कुंडली में सूर्य और चंद्रमा एक ही स्थान पर बैठे हुए हों और अशुभ फल जीवन में यदि प्राप्त हो रहा है, अशुभ फल अवश्य ही प्राप्त होगा, बार बार यह उन्नति में बाधा तो अवश्य ही आ, देता है, क्योंकि सूर्य प्रभावशाली और चंद्रमा दोनों प्रभावशाली ग्रह है। क्योंकि सूर्य को प्रथम पूज्य तो जहाँ माना ही जाता है, वहाँ तेज कारक ग्रह माना गया है, रोशनी देने वाला ग्रह माना गया है, मार्ग दिखाने वाला ग्रह माना गया है। और चंद्रमा को व्यक्ति को बुद्धि देने वाला, मन मस्तिष्क को कंट्रोल संयमित करने वाला ग्रह माना गया है, ताकि उसको कहीं पर को पग में दिक्कत ना आए। तो ऐसे ग्रह जब किसी योग, बुरे योग में फंस जाते हैं तो जीवन में व्यक्ति को सब कुछ ठीक चलते हुए भी परेशानी अवश्य ही उठानी पड़ती है। तो इसके लिए तो आप किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली में हो, किसी ज्योतिषी आदि से बहुत बढ़िया तरीके से विचार विमर्श कर इसका उपाय समाधान आप प्राप्त कर सकते हैं। इसमें सब कुछ देख लेने के पश्चात यदि हम मोटे तौर पर इसका उपाय व समाधान बताएँ तो इसके लिए नित्य सूर्य उपासना, वो भी ब्रह्म मुहूर्त, अंधेरे में ही भगवान सूर्य को जल देना, व नित्य भगवान शिव शंकर को, जो क्योंकि उनके ही जटाओं में चंद्रमा का स्थान है, तो नित्य उनको जल चढ़ाना। और इसके अतिरिक्त महिलाओं को पूनम का उपवास, सूर्य संक्रांति आती है जिस दिन एक गते होती है, जिस दिन से सूर्य का राशि परिवर्तन होता है, उस दिन वो उपवास रखते हैं। तो उस दिन का उपवास रखना, नित्य सूर्य को जल चढ़ाना, आदित्य हृदय कवच, आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ करना सूर्य के लिए, वहीं चंद्रमा के लिए विष्णु सहस्त्र स्त्रोत या विष्णु सहस्त्र नामावली आदि का पाठ करना अत्यंत ही हितकर व चमत्कारी माना गया है। और अमावस आदि के दिन कौवे हैं, कुत्ते हैं या काली गाय है, कुछ न कुछ दान पुण्य अवश्य ही करना। यदि नदी या कहीं तीर्थ के नज़दीक पे आप रहते हैं, किसी शिवालय देवालय के नज़दीक आप रहते हैं, मंदिर के नज़दीक, तो अवश्य ही उस दिन अपने मंदिर आदि के निकट पे दीपक ज्योति वहाँ पर को अवश्य ही कर देना। तो यह कुछ ऐसे उपाय हैं जो जिन्हें व्यक्ति अगर नियमित तौर पे करता है तो अति शीघ्र इसका शुभ परिणाम भी देखने में आता है और ऐसे किसी योग से धीरे धीरे से व्यक्ति को राहत मिलनी शुरू होती है। विशेष तौर पर नित्य सूर्योपासना और भगवान शिव शंकर भोलेनाथ को जल देना अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसके अलावा पौर्णमासी व सूर्य संक्रांति का उपवास स्त्रियाँ महिलाएँ कर सकती हैं, पुरुष के ना भी करें तो चलेगा, पुरुष अगर यही दो चीज़ कर लें, नित्य सूर्योपासना व भगवान शिव शंकर को जल देना, महिलाएँ सब कुछ कर सकती हैं। तो अत्यंत ही शुभ इन उपायों को माना गया है। इसके अतिरिक्त जन्म पत्रिका को देखते हुए जिस भाव के स्वामी हैं, जिस भाव में बैठे हैं उस भाव के स्वामी की स्थिति को देखते हुए उससे संबंधित उपाय आदि भी किए जा सकते हैं। और नित्य पाठार्चन, जैसे बताया आपको आदित्य हृदय कवच व विष्णु सहस्त्र स्त्रोत पाठ नामावली या कोई रत्न धारण आदि, ये तो फिर परिस्थितियाँ देखते हुए निकल के आएगा, किंतु ये चीजें तो अवश्य ही कर लेनी चाहिए। और दूसरी बात, अपने पितरों का सम्मान, जैसे अपने पूर्वजों का जो है, जैसे हम पितर आदि है उनको जैसे श्राद्ध पक्ष आता है उस समय पे जो भी हम उनके लिए कर सकते हैं। अमावस्या आदि पे ऐसी कोई तिथियाँ पड़ती हैं उस दिन पे उनके निमित्त कुछ न कुछ हम कर सकते हैं। कई ऐसे उपाय होते हैं, कई चीज़ें होती हैं, तिलांजलि आदि भी होती है, कहीं पर आप तीर्थ आदि पे गए हुए हैं तो वो चीज़ें भी आप कर सकते हैं। इसके लिए किसी अच्छे ज्योतिषी या कोई जो कर्मकांडी ब्राह्मण लोग होते हैं उन लोगों से भी आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अमावस योग, अब अंत में आपको एक जानकारी और दे देते हैं। अमावस योग यदि बनता है तो समझ लीजिए कि यह पितृदोष को भी उत्पन्न करता है, यानी कि आपके पितर, आपके पूर्वज आपसे खुश नहीं हैं, रुष्ट हैं। अब रुष्ट किन्हीं कारणों से भी हो सकते हैं। हो सकता है हमारी पुरानी पीढ़ी ने कुछ गलत किया हो, उससे पूर्व के पितरों को कुछ रुष्टता हो, या जो हम कर रहे हैं वो गलत कर रहे हो। बहुत से लोग कहते हैं कि हमने तो सब कुछ सही किया, फिर भी हमारे पितर क्यों हमसे रुष्ट हैं। तो हो सकता है कि उनके कुछ दादा परदादा लोगों के कुछ गलती हुई हो, जिससे कि ऊपर को भी तो पितर है ना, एक वंशावली तो चली रही है। तो कहीं ना कहीं जब सूर्य और चंद्रमा आपस में बैठते हैं अमावस में, क्योंकि अमावस की स्थिति होती है जिसमें पे चंद्रमा बिल्कुल लुप्त होता है, चंद्रमा मन मस्तिष्क दिमाग का स्वामी है, इनको शक्ति देता है, हमें उत्तेजना आदि हमारे शरीर में पैदा करता है और भी कई चीज़ें हैं। तो जब वो बिल्कुल साइलेंट हो जाएगा, दिखेगा ही नहीं, तो इन चीज़ों की कमी अवश्य ही व्यक्ति के जीवन में होती है। तो जब सूर्य और चंद्रमा कमजोर हो जाते हैं तो ये पितृ दोष को भी उत्पन्न करते हैं। दूसरा, इसके साथ साथ ही ग्रहण दोष, सूर्य और राहु का, चंद्र और राहु का या केतु के साथ इन दोनों का आना या मंगल की नीच स्थिति, तो यह भी जन्म कुंडली में पितृदोष को उत्पन्न करती है। लेकिन ये मान के चलिए कि यह पितृदोष की बहुत बड़ी अवस्था है, यहाँ पर को हमको सचेत हो जाना चाहिए और हमें कुछ न कुछ उपाय कर लेने चाहिए पितृदोष से संबंधित भी। और फिलहाल वर्तमान की स्थिति या बड़े बचाव हेतु अगर नियमित तौर पर हम इनको करेंगे, सूर्योपासना जो हमने आपको बताया, भगवान शिव शंकर को जल देना या उपवास आदि, ये तो इससे भी हमारा बचाव होगा। जब तक हम नियमित तौर पे करते रहेंगे तो कहीं ना कहीं अशुभ फल हमारा इस दोष का करता रहेगा और कहीं ना कहीं जो अगर ये शुभ फल प्राप्त देने वाले हैं, हो सकता है शुभ भाव के स्वामी हो लेकिन अशुभ योग में फंस गए हो और जिस भाव में बैठे उसका स्वामी कमजोर हो गया हो, बराबर की स्थिति आ गई है और ये फल देने लायक नहीं है, भले हमसे संबंधित कितनी ही बड़ी आराधनाएं उपासनाएं कर रहे हैं, तो उस परिस्थिति में भी यह इन आराधनाओं से आपको फल प्राप्त करवा सकते हैं। तो और भी कई स्थितियां देखी जाती हैं इस दोष के लिए या किसी भी दोष के लिए जो जन्म कुंडली में बनते हैं। अभी तो बहुत गौर से देखना पड़ता है। वैसे ज्योतिष में जब हम किसी जन्म पत्रिका का फलित तौर पे विचार करते हैं तो बहुत कम ऐसे दोषों को देखा जाता है, क्योंकि वहां पर को यह योग 20% प्रभावशाली माने जाते हैं, किंतु जो स्थायी ग्रह होते हैं वह लगभग 80% 70% फलदायी माने जाते हैं। और गोचर में जो लंबे समय तक चलने वाले ग्रह हैं उनकी स्थिति 20-30% का फल देती है, तो तब जाके 100% का फल एक अच्छा ज्योतिषी कहता है। तो इन योगों में से बहुत से जो पावरफुल योग होते हैं जिनको देखना अवश्य होता है, जैसे गजकेसरी योग है, बुधादित्य योग है, और कहीं कहीं पे परिस्थिति जब खराब होती है अनुपा सुनफा योग है, और भी कई योग है। और खराब योगों में काल सर्प दोष, गुरु चांडाल दोष, ऐसे अमावस योग, ग्रहण योग, और भी जैसे अंगारक दोष होता है, ये भी देखे जाते हैं। तो ऐसे शुभ योगों में और भी कई योग हैं, हम आपके लिए बीच में लेके आए हैं। तो लगभग उन योगों का उतना ज़्यादा महत्व नहीं है, किंतु फिलहाल बुधादित्य योग और गजकेसरी योग को अत्यंत ही प्रभावशाली माना जाता है। यह योग यदि किसी जन्म पत्रिका में बनते हैं तो अत्यंत ही शुभ फल प्राप्त यह करवाते हैं। तो आज हम आप लोगों के लिए अमावस्या योग से संबंधित जानकारी लेके आए। अब प्रैक्टिकली तौर पे कुछ समय बाद आप आप लोगों के लिए इन योगों को जन्म यहाँ पर डैशबोर्ड में भी आप लोगों के लिए लेके आएंगे और भी कुंडली विश्लेषण आदि के अब एपिसोड लाने का हम प्रयास करेंगे। अतिशीघ्र ही आपको कुंडली विश्लेषण के एपिसोड भी देखने में आएंगे। तो ये अमावस्या योग से संबंधित यदि जानकारी आप लोगों को पसंद आई तो जरूर इसे आप आगे बढ़ाकर शेयर कर सकते हैं। नए लोगों से हमेशा आग्रह रहता है कि Gayatri jyotish Kendra की जानकारी बहुत अच्छी रहती है, आप देखेंगे तो स्वयं कहेंगे कि अच्छी ही रहती है। तो जुड़िए Gayatri jyotish Kendra से, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, नित नई जानकारी आपको देखने में आएगी। जब भी आपको जानकारी मिलेगी तो आप कुछ न कुछ अच्छा ही महसूस करेंगे, आपको लगेगा कि कहीं ना कहीं हमें कुछ न कुछ इस जानकारी से लाभ ही हुआ।
तो जुड़िए Gayatri jyotish Kendra के साथ। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।